नमस्कार, आज एक महतोपूर्ण मुद्दे पर आप से बस दो मिनट लेना चाहते हैं। ये मुद्दा है IUC यानि Interconnect Uses Charges का। IUC TRI यानि Telecom Regulatory Authority of India दोरा तै किया हुआ एक चार्ज है। ये 6 पैसे प्रति मिनट की दर से उस operator को मिलता है जिस पर incoming call आई है। ये उस operator को देना पड़ता है जिस से outgoing call गया है। हम दूसरे operators को 3 साल में net कोई 13,000 करोड रुपे से जादा का IUC शुल्क दे चुके हैं। ट्राई ने पहले कहा था कि एक जनवरी 2020 से IUC शुल्क पूरी तरह से हट जाएगा। लेकिन अब ट्राई अपने ही इस फैसले पर दोबारा विचार कर रही है। जियो दूसरे network को IUC के नाम पर ये subsidy हमेशा तो नहीं दे सकता। इसलिए बड़े भारी मन से हमने एक फैसला किया है। वो ये कि IUC के खत्म होने तक ये 6 पैसे प्रतिमिनट का चार्ज आपके यानि ग्रहाकों के खाते में डाला जाए। और आपको जो अतरिक्त पैसा देना पड़ेगा उसके एवज में जियो आपको इसके बराबर का broadband data पुरी तरह फ्री देगा। हमारे सभी मौझूदा tariff plans जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। साथी जियो से जियो पर होने बाले fixed और mobile calls, सभी landline calls और सभी incoming calls पहले की तरह ही हमेशा free रहेंगे। इसमें सिर्फ एक ही फरक आएगा वो ये कि 10 October 2019 के बाद जब भी आप recharge करेंगे, आपको दूसरे networks पर outgoing calls करने के लिए IUC top-up voucher खरीदना पड़ेगा। ये मजबूरी में उठाया गया एक अस्थाई कदम है। जैसे ही 6 पैसे प्रतिमिनट का ये regulatory IUC शुल्क ट्राई खत्म कर देगा, हम भी इसे वापस ले लेंगे। आपको दीपावली की बहुत बहुत शुप कामना है।